नमस्कार दोस्तों, आज की video में जानते हैं हम ACE Tower crane छः टन का gear box टूट गया था, उसको कैसे रिपेयर करें और इसमें क्या क्या चीज़ डैमेज होता है और क्या क्या चीज़ कैसे फिटिंग होता है। देखिए अभी टूटा हुआ gear box को हम असेंबल कर रहे हैं। ठीक है, पहले सबसे पहले आप ये बैठा लें। इसका दोनों का टीथ जो है टूट गया था, आप video में जैसे कि भी देख पा रहे हैं। ठीक है, देखिए अब ये फर्स्ट गियर जो है बैठा दिया और कैरियर गियर, इसके ऊपर ये छोटी गियर जो आता है, ये दोनों गियर को अटैच घुमाने के लिए, ये नीचे वाले गियर से ऊपर वाले कनेक्ट होता है। ठीक है, देखिए इसको भी बिल्कुल आराम से बैठाना है, बैठ जाएगा बिल्कुल। ठीक है दोस्तों, यदि हमारे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके बताएं आपको किस टाइप का video पसंद ज़्यादा है और मैं वही video बनाऊंगा। देखिए बैठ गया दोस्तों, बिल्कुल आराम से बैठ गया, हथौड़ी मारने की ज़रूरत नहीं है। देखिए इसके ऊपर जो है छोटा कैरियर गियर लगेगा। ठीक है, देखिए ये भी बिल्कुल प्यार से बैठाना है और उंगली न दबे, ये ध्यान रखना है हर समय दोस्तों। ठीक है, देखिए अब ये घुमा के धीरे धीरे एक एक करके बैठेगा ये। देखिए बैठ गया, ये भी बैठ गया दोस्तों। इसी टाइप का बैठाना है। जब भी दोस्तों gear box खोलें आप मार्किंग कर लें कौन सा गियर कब निकालें हैं, उसी हिसाब से आप लगाते जाएं, नहीं तो आप कंफ्यूज होंगे और फिर गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए ऐसा न करें, बिल्कुल अच्छे तरीके से खोलें। अब इसके ऊपर जो दोस्तों आने वाला है कैरियर गियर के ऊपर, इसका ऊपर जो है प्लेट, जिसपे हम एक कैरियर गियर के और उसको अटैच करते हैं, और इसके ऊपर अब motor असेंबल होता है। अभी इसके ऊपर बहुत सारा प्लेट आएगा दोस्तों, उसके बाद ही motor आता है, स्लूव आएगा बीच में, ब्रेक कॉयल आएगा, वो सब भी आपको आगे video में दिखेगा। देखिए अब ये हमारा gear box, लगभग gear box असेंबल हो चुका है। अब इसके ऊपर जो है ये तीन एल किया है, इसमें क्या आएगा, ब्रेक कॉयल, डीसी करंट इसमें आता है ब्रेक कॉयल में। ठीक है दोस्तों, देखिए फर्स्ट में इसको जो है ऊपर का प्लेट बैठा लेना है अच्छी तरीके से। ठीक है, ये नट कस देना है। अब इसके ऊपर आएगा ब्रेक कॉयल, और ब्रेक कॉयल को हम फिर टाइट करेंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। ये एलन की खोल लेना है। ठीक है, इसका जो है पांच बोल्ट से प्लेट टाइट होता है, ब्रेक कॉयल के ऊपर जो लगा रहता है उसको कस देना है पहले। देखिए इसको अच्छी तरीके से क्लीन कर लेना, क्योंकि ब्रेक कॉयल है, थोड़ा भी इसमें चोट नहीं मार सकते हैं, नॉर्मली हल्का आप फाइबर हैमर से ठोक सकते हैं। ये रहा आपका ब्रेक कॉयल। ये तार का पोजीशन कभी भी दोस्तों मैं दिखा रहा हूँ आपको, दिख रहा होगा, वो होल के तरफ होना चाहिए, उसका अपोजिट तरफ नहीं होना चाहिए।
इसको बिल्कुल प्यार से ठोकना है दोस्तों, बिल्कुल आराम से चला जाएगा। फिक्स रहता है ये ब्रेक कोयल, ठीक है। इसका जब भी चोट मारे इसको साइड से मारें और कोयल के ऊपर ना मारना है दोस्तों। कोयल के ऊपर मारा तो ख़त्म, कोई काम का ही नहीं बचेगा फिर ये। इसका ब्रेक कैसे काम करता है वो भी आपको हम नेक्स्ट video में बताएंगे। और एस और पोटेंट टावर क्रेन में ब्रेकिंग सिस्टम क्या चेंजेस है वो भी आपको हम बताएंगे। देखिए दोस्तों, इसका जो एलंकी से टाइट किए हैं ये अच्छे तरीके से करना है, क्योंकि ये बाद में नहीं होता है, इसको प्रॉपरली टाइट करना है। ये नॉर्मली बाद में आपको motor हटा के ही टाइट करना पड़ेगा, इसलिए ये सब अच्छे से टाइट करना है, ठीक है। देखिए इसको फुल टाइट कर रहे हैं। अब आगे जो है आपको ये दोस्तों ध्यान रखना है, टूटा हुआ gear box असेंबल कर रहे हैं हम, ये नया gear box नहीं है, हमने इसको खोला, ये टूटा हुआ था, फिर से असेंबल कर दे रहे हैं क्योंकि पार्ट तो आप ये की लगा लेना है। ये की के ऊपर क्या आएगा दोस्तों, लाइनर। अच्छी तरीके से की का ग्रुप साफ कर लें, क्योंकि यही है ब्रेक पकड़ने का। ये कॉयल है, कॉयल मैग्नेट बनाएगा तो इसको खींचेगा तो स्विंग का लॉक हो जाता है, घूमने से रोक देगा, ठीक है। इसमें और कुछ भी नहीं है दोस्तों, सेटिंग करने का कोई इसमें सिस्टम नहीं है। सेटिंग करने का पोटेंट का जो मैं video बना रखा हूँ और ऑलरेडी मेरा चैनल पे है, ठीक है। यदि आप नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। इसका देखिए कोई सेटिंग नहीं है, बस फिक्स लगा देना है बस। अभी इसके ऊपर देखिए बुश डालें, इसके ऊपर एक प्लेट आएगा। अच्छी तरीके से इसको भी थोड़ा क्लीन कर लें, नहीं तो बहुत सारा टाइट आएगा ये। अच्छा, इसमें एक दोस्तों ध्यान रखना है, नीचे एक बूस आता है दोस्तों, वो उल्टा लगाएगा ना तो काम नहीं करेगा कभी भी, वो आपका प्लेट बैठने नहीं देगा। देखिए अभी हथौड़ी मार रहे हैं ना, प्लेट नहीं बैठ रहा है। देखिए वो बुश उल्टा है दोस्तों, अभी उस बुश को सीधा करके लगाएंगे तो हथौड़ी मारने की जरूरत नहीं है, सीधा बैठ जाएगा। देखिए अभी मैं वो बुश को पलटी करके बैठाया है, वो बुश उसमें दिखेगा दोस्तों, बुश में उल्टा सीधा दिखेगा। देखिए बिल्कुल बैठ गया, अभी बिल्कुल बैठ गया। इसलिए वो बुश का ध्यान रखना दोस्तों, उल्टा नहीं लगाना, वो कॉलर होता है, कॉलर सीधा लगाना। अब ये इसके ऊपर जो है आपका सिंपल है, इसके ऊपर motor टाइट होगा, ठीक है। motor का जो एक फ्लेंज आता है दोस्तों, वो भी इसके ऊपर टाइट होगा। वो motor में साथ में है तो motor इसके ऊपर डायरेक्ट टाइट हो जाएगा, नहीं तो ये फ्लेंज रखा हुआ नीचे, ये फ्लेंज को पहले टाइट करना पड़ेगा। तो ये gear box के ही पार्ट में गिनती आता है। ये बहुत हेवी बना दिया है दोस्तों ACE Tower crane का gear box, इतना हेवी होना नहीं चाहिए दोस्तों, बहुत हेवी है। चलो ठीक है, कंपनी अपना अपना डिजाइन करता है। देखिए ये प्लेट हो गया, इसके ऊपर आपका दोस्तों motor आएगा। अब बहुत सारा जैसे एक फ्यूल कपलिंग आता है बीच में, देखे होंगे आप, फ्यूल कपलिंग आएगा ना तो ये प्लेट नहीं लगेगा उसमें, उसमें फिर दूसरा प्लेट आएगा। ये प्लेट, यही प्लेट से चेंज हो जाता है फ्यूल कपलिंग और बिना फ्यूल कपलिंग का motor कनेक्ट होने का यही है। और ये जो स्लूब आप बीच में लगाए हैं ना, ये स्लूब भी चेंज हो जाएगा फ्यूल कपलिंग में। ठीक है दोस्तों, इसको प्रॉपर टाइट कर दें। कैसा लगा दोस्तों हमारा video आज की, आप कमेंट करके बताएँ और नेक्स्ट video बनाएँगे हम और भी। आपको अच्छा लगेगा, आप लोग देखें मेरा video. धन्यवाद।